हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बालों के रिलेटेड, यानी ऐसे लोग जो बालों की समस्या से परेशान हैं, जिनके बाल टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं या वक्त से पहले सफ़ेद हो रहे हैं या सर से एकदम बाल उड़ चुके हैं, अब गंजापन हो चुका है, तो ऐसी तमाम समस्याओं के लिए आज का वीडियो है दोस्तों बहुत ही कमाल का, बहुत ही गजब का है। तो सिंपली दोस्तों, अगर हमारे चैनल में पहली बार है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इसी टॉपिक की वीडियो में ऐसा अपलोड किए जाते हैं। सिंपली दोस्तों क्या होता है कि बहुत से लोग हैं, खास करके इस टाइम पे या इस दौर में वक्त से पहले बाल जो है सफ़ेद हो रहा है, वक्त से पहले बाल झड़ जा रहे हैं और वक्त से पहले आदमी गंजा हो जा रहा है। खास करके ऐसी बहुत सारी समस्याएं आपको अक्सर देखने को मिलती हैं कि इस टाइम पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो नौजवान हैं, जो अंडर एटीन है या एटीन प्लस भी नहीं हुए प्रॉपर से, और उनके भी बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं। ठीक उसी तरीके से लेडीज़ों में समस्याएं बहुत ज़्यादा देखने को मिली कि उनके भी बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, झड़ते हैं, वक्त से पहले पकने लगते हैं। तो कोई भी हो, चाहे लेडीज़ हो या जेंट्स हो, जिनको बालों की समस्या है, बाल टूट रहा है, झड़ रहा है या सर में गंजापन हो रहा है, अब वो चाहते हैं कि मुझे कोई ऐसा ऑयल मिल जाए जिसको मैं यूज करके जो बाल है उनको सेव कर सकूं और जो बाल टूट गए उनको वापस से उगा सकूं। ऐसे लोगों के लिए दोस्तों आज का जो वीडियो बहुत ही कमाल का है, बहुत ही गजब का है। तो वीडियो को प्रॉपर और पूरा जरूर देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा कि कौन सा तेल है, कैसे बनाना है और कैसे उसको अप्लाई करना है। कोई भी हो, चाहे लेडीज़ हो या जेंट्स हो, जिनको बालों की समस्या है, जेंट्स में जैसे बाल टूट रहा है, बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो रहा है या बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, अब उसके अंदर जो है सिर एकदम दिख रहा है, हल्के हल्के बाल बचे हैं, तो वो लोग भी इस ऑयल को यूज करके जो बाल टूट चुके हैं, जो बाल झड़ चुके हैं, वापस से उसको रिकवर कर सकते हैं, यानी वापस से अपने बाल को पा सकते हैं। और उसी तरीके से लेडीज़ों में जिस तरीके से बाल झड़ रहा है, बाल टूट रहा है या धीरे धीरे गंजापन हो रहा है, तो वो लेडीज़ लोग भी इस ऑयल को लगा करके और अपने बालों को रिकवर कर सकते हैं। तो बहुत ही कमाल का तेल है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं, हंड्रेड परसेंट नेचुरल और हंड्रेड परसेंट सेफ है। तो सिंपली दोस्तों कोई भी हो, लेडीज़ हो या जेंट्स हो, जो लोग बालों की समस्या से परेशान है, टूट रहा है, झड़ रहा है या दो मुहा बाल हो रहे हैं या सर में गंजापन हो रहा है, बालों के रिलेटेड कितनी भी समस्याएं हैं, पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपको धीरे धीरे आराम मिलना चालू हो जाएगा कि अब मेरे बाल ना टूट रहे हैं ना झड़ रहे हैं और जो झड़ गए थे वो वापस से आ रहे हैं। यानी बालों के लिए बहुत ही गजब का फार्मूला है। तो चलिए चलते हैं फार्मूले की तरफ कि हमें कौन कौन से ऑयल परचेस करने हैं, कैसे मिक्स करना है और कैसे हमें यूज करना है। तो सिंपली दोस्तों इस तेल को बनाने के लिए आपको हमदर्द कंपनी का ये तीनों ऑयल आपको परचेस करना है। कौन कौन से तीनों ऑयल परचेस करने हैं? हमदर्द कंपनी का आपको लेना है रोगन आंवला सादा, ठीक है, ये आपको लेना है दो सौ एम एल का, ठीक है। इसी के साथ में आपको लेना है पच्चीस एम एल का रोगन बैजे मुर्ग, ठीक है, ये भी आपको हमदर्द कंपनी का लेना है। और फिर इसी के साथ में आपको तीसरा ऑयल परचेस करना है रोगन जरारी पंद्रह एम एल का, ये भी आपको हमदर्द का लेना है, ठीक है। यानी रोगन आंवला सादा दो सौ एम एल का, रोगन बैजे मुर्ग पच्चीस एम एल का और रोगन जरारी आपको लेना है पंद्रह एम एल का, ठीक है। ये तीन सीसी आपको परचेस करना है और ये आपको आसानी से मिल जाएगा, आयुर्वेदिक मेडिकल पे आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। अब इसको घर पे लेके आना है, करना क्या है कि सबसे पहले आपको एक बाटल ले लेना है कोई खाली सा, ठीक है। उसके अंदर आपको सबसे पहले रोगन आंवला सादा डाल देना है, ठीक है, यानी जो आपका दो सौ एम एल रोगन आंवला सादा है उसको उसके अंदर पलटी कर देना है। दूसरा फिर आपका जो रोगन बैजे मुर्ग है पच्चीस एम एल उसको उसी के अंदर डाल देना है।
तीसरा फिर आपका जो रोगन जरारी है पंद्रह एमएल का, उसको भी उसी के अंदर डाल देना है और उसको अच्छे से हिला देना है, खूब अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है। बस आपका परफेक्ट तेल तैयार हो गया। बहुत ही कमाल का है, बहुत ही कारगर का है। जिनके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं और जो झड़ चुका है एकदम टकला टाइप का दिख रहा है, अगर वो लोग इसको यूज करेंगे तो कुछ दिन अगर इसको यूज करते हैं तो धीरे धीरे वो बाल वापस से आना चालू हो जाएंगे, ठीक है। तो अब इसको यूज किस तरीके से करना है, आपने तीनों चीज़ परचेस करना है। परचेस करने के बाद में एक शीशी में तीनों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद में इसको हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ तीन बार लगाना है, ठीक है। यानी आज आपने लगा लिया, अच्छे से आपने नहा लिया, शैम्पू वगैरह लगा के अपने बाल को धुल लिया, ठीक है। सुबह में या शाम में आप एक टाइम लगा सकते हो इसको। फिर आपको दो दिन नहीं लगाना है, ठीक है। फिर तीसरे दिन आपको फिर लगाना है, यानी चौथे दिन आपको फिर लगा लेना है, यानी एक दिन लगाना है, दो दिन आपको नहीं लगाना है। फिर दो दिन के बाद फिर आपको नहाना है, डव शैम्पू या कोई अच्छा शैम्पू ले लीजिए, उस शैम्पू से आपको अपने बालों को धुलना है। बालों को धुलने के बाद में इसको, इस तेल को फिर वापस से लगाना है। जिस तरीके से आप रेगुलर तेल यूज करते हो ठीक उसी तरीके से लगाना है, लेकिन इसको लगाने का तरीका थोड़ा अलग है। इसको आपको अगर आपके बाल थोड़ा जेंट्स में है, अगर आप आपके बाल थोड़ा ज़्यादा बड़े हैं तो उसको थोड़ा मीडियम करा लीजिए, या बेहतर होगा कि उसको छिला लीजिए, ठीक है। लेडीज़ों में क्या होता है कि उनके बाल अक्सर बड़े होते हैं तो उनको लगाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। उनको थोड़ा सा गादी पे तेल लेना है और कुछ इस तरीके से करना है और इस तरीके से आप इस तरीके से यानी जड़ के नीचे इस तेल को लगाना है, ठीक है। यानी बाल के जड़ के नीचे, यानी जहाँ पर से बाल उगता है, यानी जो चमड़ी दिखती है इस चमड़ी में इसको लगाना है, ठीक है। तो लेडीज़ लोगों को बहुत ही आराम से और धीरे-धीरे इस तरीके से उसको लगाते रहना, ठीक है। जेंट्सों में क्या है कि जिस तरीके से लेडीज़ लगाएंगे ठीक उसी तरीके से उनको भी यूज करना है। अगर उनके बाल ज़्यादा बड़े हैं तो पहले उसको मीडियम करा लें ताकि बालों में भी लगे और उनके चमड़ी में भी लग जाए, ठीक है। तो उनको भी ठीक इसी तरीके से अप्लाई करना है। आप चाहो तो एक दिन लगा के एक दिन गैप करके दूसरे दिन भी लगा सकते हो। अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप एक दिन लगाओ, फिर दो दिन का गैप करके फिर तीसरे दिन लगाओ। इसी तरीके से आपको कम से कम छः सात महीने तक रेगुलर यूज करना है। रिजल्ट जो है आपको पंद्रह से बीस दिन के अंदर दिखना चालू हो जाएगा कि जो आपके बाल टूटते थे नहाने में या जब आप तेल वगैरह लगाते थे तो हाथ में बहुत सारे बाल आ जाते थे, ये कम हो जाएगा। और जो टकलापन हो रहा था, नहीं कहीं से कहीं से बाल उड़ रहे थे, चकत्ता टाइप का हो रहा था, वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। उसी के साथ साथ जिनका गंजापन हो गया, यानी कहीं कहीं बाल है बाकी सिर दूर से दिखता है, तो ऐसी भी समस्या इससे ख़त्म हो जाएगी। यानी जो लोग बालों की समस्या से परेशान हैं, बाल झड़ चुके हैं और जो है सर में जो है चकत्ते हो गए जगह जगह, टकला टाइप का हो चुका है, बहुत सारे तेल लगा लिए कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, वो लोग इसको एक बार ज़रूर यूज करें। इसका कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, ढाई तीन सौ रुपये का बनेगा, लेकिन अगर आप ढाई तीन सौ रुपये लगाओगे तो ये आपका तेल कम से कम दो से तीन महीने तक चलेगा, ठीक है। नहीं आपको ढाई सौ रुपये का तेल आपका बनेगा लेकिन दो से तीन महीने तक चलेगा, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन इसका रिजल्ट है। तीनों तेलों को परचेस करना है और एक में मिक्स करना है और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से आपको अप्लाई करना है। अब यहाँ पर यह देखने वाली बात होती है कि जिनके बाल वगैरह ज़्यादा झड़ते हैं या ज़्यादा जो है बालों में समस्या होती है, वक्त से पहले सफ़ेद होता है या झड़ने लगता है या टकलापन हो जाता है, यानी एकदम गंजा हो जाता है, उनके अक्सर जो है पेटों में दिक्कत होती है, उनको हमेशा कब्ज रहती है, पेटों में आंतों में खुश्की रहती है। तो वो लोग मेडिकल से ही कोई चूरन वगैरह ले लें, जैसे पेट सफ़ा चूरन आता है, बहुत सारे कंपनी का चूरन आता है, पेट के रिलेटेड कोई भी मेडिसिन आप ले लीजिए, उसको भी यूज कीजिए ताकि आपका पेट क्लियर रहेगा तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट आएगा। यानी बालों की जो समस्याएं उत्पन्न होती हैं वो पेट से उत्पन्न होती है। तो सबसे पहले अगर आपके पेट में दिक्कत है तो आप पेट के रिलेटेड भी कोई मेडिकल से दवाई ले लेना, उसको भी यूज करना। अंग्रेजी दवा मत लेना, कोई आयुर्वेदिक चूरन ले लेना या आयुर्वेदिक कोई काढ़ा ले लेना या सिरप ले लेना, लेकिन लेना तो आयुर्वेदिक का लेना और पेट के रिलेटेड ले लेना और इस तेल को लेकर बना के इसको यूज करना। तो बहुत ही कमाल का नुस्खा है। जो लोग बालों की समस्याओं से परेशान हैं, जूझ रहे हैं, अब वो चाह रहे हैं कि मुझे कोई ऐसा फार्मूला या कोई ऐसा ऑयल मिल जाए जिसको मैं यूज करके अपने बालों की समस्याओं से छुटकारा पा सकूँ, तो वो लोग इसको यूज कर सकते हैं। बालों के रिलेटेड कितनी भी समस्या है, कितनी भी पुरानी है, कितना भी झड़ रहा है, टूट रहा है, पक रहा है, वक्त से पहले गंजापन हो रहा है, ऐसी तमाम समस्याओं से अगर आप छुटकारा पाना चाहते हो तो इस ऑयल को आप परचेस कर लीजिए मेडिकल से और बना लीजिए और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से आप यूज कर लीजिए। तो I hope दोस्तों कि वीडियो को पसंद होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए और अगर हमारे चैनल में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।